प्रेगनिंसी सही होना, हल्दी होना, हर एक गर्वती महीला की काम ना होती है, लेकिन कभी-कभी प्रेगनिंसी में कुछ मुश्किली परिशानिया आ जाती है। और ऐसी जब प्रॉब्लम्स आती है, तब हमें मा का और होने वाले शिचु का बहुत ही खयाल रखना होता है, तो आज की इस वीडियो में हम जानेंगी के प्रेगनिंसी के दौरान हल्दी प्रेगनिंसी के क्या संकेत होते हैं, तो दोस्तों आप देख रहे हैं कुकवित रु में 6-7 विक्स के दर्मियान अगर हार्ट बीड शुरू हो जाए तो ये हल्दी प्रेगनिंसी का संकेत माना जाता है, दूसरा संकेत है अगर आपकी प्रेगनिंसी का 12 विक्स का एंटी स्कैन सही है, तो आपकी प्रेगनिंसी हल्दी चलने वाली है, दूसरी दिमाही के शु ओपन होने के शुरुवात करती है तो ये संकेत होता है premature यानि समय से पहले delivery होने की इसलिए गरबावस्ता के दूसरे trimester में गरबाशय के मुख की length सही होना हमारे लिए बहुत ही ज़रूरी होता है pregnancy के तीसरे दिमाही के दौरान आपका blood pressure बढ़ने के chances होते है आपके शुगर बढ़ने के chances होते है तो ये normal रहना ये healthy pregnancy का संकेत होता है तीसरे तिमाही में प्लेजेंडा की position सही रहना, यानि के प्लेजेंडा ओपर की तरफ रहना, परबाशे मो की तरफ नहीं रहना, ये भी आपकी healthy pregnancy का संकेत होता है तीसरे तिमाही में सोनोग्राफी में बेबी के side का पानी अच्छा रहता है, बेबी की growth सही रहती है और उसी के साथ ही बेबी के तरफ जाने वाला blood flow normal रहता है, तो ये भी healthy pregnancy का संकेत है प्रेगनेंसी में आपका weight gain बिल्कुल कम भी नहीं होना चाहिए और बहुत ज्यादा भी नहीं होना चाहिए अगर प्रेगनेंसी के पहले आपका weight gain नॉर्मल रहेगा, तो प्रेगनेंसी के दौरान आपका weight gain सिर्फ 10 से 12 kg होना चाहिए प्रेग्नेंसी में आपका नॉर्मल वेट गेन होना ये भी एक हेल्दी प्रेग्नेंसी का संकेत है डॉक्टर आपके बेबी की ग्रोथ आपके बेली की जांच करके करते हैं जब डॉक्टर को आपकी बैली यानि बेबी बंप सही तरीके से ग्रो करता हुआ दिखाई देता है ये healthy pregnancy का संकेत होता है उसी के साथ ही तीसरे तीमाही में आपके बेबी की जो हरकती moments होती है वो आपके लिए बहुत ही important होती है जब बेबी की हरकती सही रहती है अच्छी र ये भी healthy pregnancy का संकेत है तो आज की इस वीडियो में हमने जाना कि क्या क्या संकेत होते है healthy pregnancy के अगर आपको ये वीडियो थोड़ी भी helpful लगी होगी तो एक बार इसे like जरूर करें और आप मेरी चैनल को subscribe भी जरूर करें ऐसी interesting और informative वीडियो के लिए तो मिलते हैं next वीडियो मे तब तक के लिए good bye take care and thanks for watching